नमस्कार दोस्तों, CRICKET MAZE के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। ipl 2021 का आज एलिमिनेशन मैच खेला जाएगा rcb और kkr के बीच। तो आज मेरे पास rcb और kkr के मैच से रिलेटेड बहुत ही बड़े बड़े अपडेट्स है जो आपके लिए मैच से पहले जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि इन अपडेट्स का मैच पर बहुत ही बड़ा असर पड़ने वाला है। तो आपसे मेरी गुजारिश रहेगी कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और गाइस, अगर आप ipl 2021 के प्रेडिक्शंस को जानना चाहते हो, वो भी पूरे हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, तो आप predict eight dot com से कॉन्टेक्ट कर सकते हो। उनका टेलीग्राम और वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो सबसे पहला अपडेट जो है वो rcb के नजरिए से उनके लिए बहुत ही ज्यादा बुरी खबर है, क्योंकि kkr के प्लेयर एंड्रू रसल जो थोड़ा अनफिट थे इन दिनों, वो अब पूरी तरीके से फिट हो चुके हैं और वो आज का एलिमिनेशन मैच खेलने वाले हैं। दूसरी अपडेट जो है वो rcb के नजरिए से उनके लिए एडवांटेज है, क्योंकि एलिमिनेशन मैच जो है वो यूएई में खेला जा रहा है और यूएई में rcb और kkr ने एक दूसरे के खिलाफ चार मैचेस खेले हैं, जिसमें से rcb और kkr दोनों ने ही दो दो मैचेस जीते हैं। और पिछला मैच जो rcb और kkr के बीच हुआ था उसमें rcb ने जीत दर्ज की थी kkr के खिलाफ, जो कि थोड़ी बहुत rcb के लिए एडवांटेज हो सकती है। तीसरी अपडेट जो है वो पिच से रिलेटेड है, जो कि rcb के नजरिए से उनके लिए एडवांटेज हो सकता है, क्योंकि जहां ये एलिमिनेशन मैच खेला जाएगा वहां पिच काफी स्लो है, जो कि बॉलर्स फ्रेंडली पिच रहने वाली है। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि rcb के लिए थोड़ा बहुत फायदा होने वाला है, क्योंकि rcb के पास काफी अच्छे बॉलर्स है और उनके बैट्समैन भी काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। हालांकि kkr की टीम rcb के मुकाबले इतना ज्यादा स्टेबल नहीं दिख रही। फोर्थ अपडेट जो है वो rcb के बैटिंग से रिलेटेड है, जो कि थोड़ा बहुत हमें वीक दिख रहा था, लेकिन पिछला मैच जो rcb ने dc के खिलाफ खेला था उसमें हमें देखने को मिल रहा था कि जो बैट्समैन आउट ऑफ फॉर्म थे उन्होंने रन्स बनाए थे, जैसे कि एबी डिविलियर्स, के एस भरत, जिन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था। तो rcb का जो बैटिंग ऑर्डर है वो अभी और भी ज्यादा मजबूत दिख रहा है, जिसकी वजह से rcb का जो कंपटीशन है वो और भी ज्यादा हाई हो गया है। तो गाइस यही थे आज के एलिमिनेशन मैच से रिलेटेड कुछ बड़े अपडेट्स। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।